हलो एवरिवान स्वागत आपका अपने ही चैनल बेंग्लिश टैंकर मैं गाइस आज मैं लेकर आए हूँ आपके लिए ट्रांसलेशन हिंदी टू इंग्लिश एक एक वर्ड की इंग्लिश मैं यहां पर लिखती जाओंगी और जो भी ग्रमेटिकली स्टॉक्चर होगा कि कौ ट्री थीव्स एक बार टीन चोर थे ठीक है अब इस सेंटेंस में कोई भी एक्षन नहीं है तो हम इसमें वर्ड की फॉर्म तो बिल्कुल भी नहीं लगाएंगे तो यह सेंटेंस किससे बनेगा सिंपल वॉज वर से जो की पास्ट में यूज होते हैं सिंपल सेंटेंस बना पाया इंट्रोडक्ट्री देर है कोई भी चीज होने के लिए एक बार ये था एक बार वो था तो उसके लिए हम देर का यूज करते हैं वंस देर वर वर क्यों लगाया क्योंकि तीन चोर थे अगर एक होता तो हम वाज लगाते अब तीन है जादा के लिए हम वर का यूज क हम thieves, three thieves, once there were three thieves, ठीक है, एक दिन, उन्हों ने, तो उन्हों ने क्या है, हमारा subject है, one day, उन्हों N见, means, they, ठीक है, उन्होंने क्या किया, action क्या किया उन्होंने इसमें, दिकैती डाली means, चोरी की दिकैती डालना, उसकी इंगलिश होती है, वर्ब क्या होती है, उसकी, robbed second form लगाई one day they robbed उन्होंने डिकैती डाली किसके घर में वेपारी के घर में धनी वेपारी के घर a wealthy merchant merchants तीक है इस तरह से merchant's house means धनी वेपारी के अपोस्ट्रोफे s काके की का काम करता है wealthy merchant's house क्या किया उसके घर में डिकैती डाली one day they robbed a wealthy merchant's house clear है आगी देखते हैं हमने इसमें किसका फॉर्म की फॉर्म second form means past indefinite फिर वे नगर के बाहर एक घने जंगल में गए फिर means then वे subject है दे गए action है ठीक है इसमें तो हम verb की फॉर्म तो लगाएंगे गए means जाना go होता है लेकिन इसमें हम second form का use करेंगे went simple past है फिर वे गए बस इतना बन गया कहां गए नगर के बाहर एक घने जंगल में in a deep घना forest ठीक है outside the city then they went फिर वे गए गने जंगल में in a deep forest नगर के बाहर outside the city ठीक है starting में होता है subject last में होता है हमारा verb और फिर last में फिर back से ही हम start करते हैं sentence को बनाना आगे देखते हैं वे आपस में धन बाटने लगे वे मिन्स subject है दे लगे मिन्स started उन्होंने शुरू कर दिया started मिन्स second form क्या करना शुरू किया sharing बाटना यहाँ पर sharing किसका काम कर रहा है gerund का लगे भी verb है बाटना भी verb है लेकिन इसको हमने क्या बना दिया noun तो यह किसका काम कर रहा है बाटना शुरू कर दिया money पैसे को किसमें आपस में among themselves जादा थे तो themselves लगेगा they started sharing money among themselves means उन्होंने आपस में means उनके अपने बीच में ही उन्होंने पैसों को बाटना शुरू कर दिया तीक है ऐसा करने से पहले उन्हें भूक लगी ऐसा करने से पहले ठीक है before doing so before doing so so means ऐसा ठीक है before means पहले doing means करने से पहले ऐसा करने से पहले before doing so उन्हें भूक लगी उन्हें means दे लगी felt मैसूस किया उन्होंने felt hungry they felt hungry clear है then they went in a deep forest outside the city they started sharing money among themselves before doing so ऐसा करने से पहले they felt hungry आगे देखते हैं इसलिए उन्हें से एक भोजन लेने के लिए शहर गया उन्हें से एक के लिए हम कैसे बनाएंगे इसलिए so उन्हें से एक one of them one of them गया went ठीक है जाना go second form went so one of them went कहा गया to the city शहर को गया क्या लाने to get लाने food to get यहाँ पर क्या है infinitive ठीक है purpose को दिखा रहा है कि वो शहर गया क्या लाने के लिए to get food उसने शहर में जाकर खाना खाया एक इंसान गया था वो पहले गया और वहाँ पर उसने जाकर क्या किया खाना खाया he went to the city and ate ate means खाया eat होता है खाना second form ate क्या खाया food so one of them went to the city उनमें से एक गया शहर को क्या लाने के लिए food he went to the city वो शहर गया और उसने खाना खाया ठीक है आगे देखते है फिर उसने packed खाने में जहर मिला दिया क्यूंकि वह सारा धन अपने पास रखना चाहता था जो लड़का शहर गया खाना खाने के लिए फिर उसने खाने को packed भी किया और उस खाने में उसने जहर मिला दिया फिर फिर उसने यहां तक बनाते हैं मिला दिया पास्ट इंडेफिनेट है मिलाने की क्या होती है mixed mixed क्या मिलाया जहर मिलाया poison then he mixed poison किसमे packed खाने में in the packed food क्यूं क्यूंकि because वह सारा धन अपने पास रखना चाहता था past indefinite है because he wanted wanted to keep ठीक है wanted to keep रखना चाहता था all the money सारा पैसा या all the wealth with him अपने पास ठीक है then he mixed उसने मिला दिया he mixed पहले हमने इसको लिया फिर हमने इसको लिया ठीक है action subject और action मिल गए sentence complete हुआ अब हम others कहां से शुरू करेंगे इस तरह से poison मिलाया in the packed food because क्यूंकि यहां तक खतम हुआ क्यूंकि where he wanted to keep वह रखना चाहता था वह चाहता था to keep क्या है infinitive है all the money with him दूसरी और जंगल में दोनों चोरों ने भी एक योजना बनाई एक चोर तो गया था खाना लेने के लिए उसने क्या किया खाने में जहर मिला दी अब दूसरी और जंगल में दोनों चोरों ने क्या किया योजना बनाई दूसरी और means on the other side on the other side ठीक है दूसरी और जंगल में दोनों चोरों ने अब दो चोर क्या है हमारा subject है उन्होंने काम किया है ना the two thieves the two thieves in the forest also made बनाया ठीक है the two thieves in the forest also made क्या बनाया एक plan एक योजना बनाई made a plan ठीक है वे एक पेड के पीछे चिप गए past indefinite है they वे चिप गए चिपने की क्या होती है hid ठीक है hide, hid, hidden second form लगाएंगे they hid behind the tree ठीक है वे एक पेड के पीछे चिप गए they hid behind the tree आगी देखते हैं जब पहला चोर आया तो उन्होंने उसे चाकू मार कर मार डाला जब पहला चोर आया जो खाना दे ले ले गया था जब वो आया ठीक है came, आया second form लगेगी they उन्होंने क्या किया stabbed stabbed क्या होता है यह आपने न्यूस पेपर में बहुत पढ़ा होगा चाकू मारना ठीक है चाकू मार के मार डालना they stabbed him उसे to death means उसको मार डाला means death तक पहुँचा दिया चाकू मार कर उसको death तक पहुचा दिया when the first thief came जब वो आया they stabbed उन्होंने उसे चाकू मारा उसे stabbed him to death और उसको मार दिया ठीक है फिर वे खुशी खुशी खाना खाने बैठ गए उनको लगा कि वो खाना लाया जो खाना लेकर आया था उसको मार दिया था उन्होंने क्या किया खुशी खुशी खाना खाने बैठ गए then they happily ठीक है खुशी खुशी happily बैठ गए sat down second formula की sat down to eat the food they happily बहुत खुशी से वो बैठ गए they sat down खाना खाने के लिए to eat the food लेकिन जैसे उन्होंने खाना खाया वे मर गए but जैसे ही as soon as they ate second form खाया they ate it या फिर they ate the food उन्होंने खाना खाया they died मर गए second form लगी यहां भी second form लगी जैसे ही उन्होंने as soon as they ate जैसे ही उन्होंने खाया खाने को they died वे मर गए ठीक है क्योंकि बोजन में जहर था because there were there was poison in the food there was poison in the food कोई भी चीज होना इंट्रोड़क्टिव देर है क्योंकि खाने में क्या था जहर था there was poison in the food खाने में जहर था इस प्रकार वे अपनी अपनी बुरी सोच के शिकार बन गए तीनों की क्या थी सोच जो थी वो बहुत गलत थी करने को वो आश कर सकते थे जो भी उन्होंने पैसा चुराया या कुछ भी किया लेकिन उनकी जो सोच थी वो क्या थी बहुत गलत थी Thus means इस ट्रकार They all Became Became means बन गए They all became वे सभी बन गए क्या बन गए Victim दोशी बन गए Victims of their Evil Thinking ठीक है अपनी बुरी सोच अपनी बुरी सोच के कारण वो क्या बन गए Victim बन गए अगर उनकी सोच अच्छी होती तो वो सारा शेयर अपने आपस में बाढ़ सकते थे लेकिन तीनों की ही जो सोच थी वो बुरी थी They all became victims of their Evil thinking I hope यह स्टोरी आपको अच्छी लगी और बहुत कुछ सीखने को मिला होगा तो प्लीज लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत बूलेगा God bless you